हलो फ्रेंड्स आपका फिर से स्वागत है हमारे यूटूब चैनल में आरे साउंड जैपूर में आज हमारे पास यह आउजा का SSA 208 Amplifier आया हुआ है यह जो बंदा लाया है वो यह पूरा मशीन बहुत दिनों से पड़ी हुई थी उसके बाद में यह हमारे पास लेकिया है इसकी पूरी वाइरिंग पूरी कंप्लीट की है वाइरिंग कंप्लीट करने के बाद में आपको हम दिखाते हैं कि इसकी वाइरिंग आप देख सकते हैं किस कंडिशन में है लेकिन फिर भी हमने इसकी वाइरिंग को थोड़ी अच्छी कर दिये इसके बाद में आप इसकी वाइरिंग इधर से दे सकती है यह रेजिस्टेंस है स्टेट की लगी हुई है हमने नई लगाई हुई है इफाइब पांच वाट आज हम इसको प्ल 중요 करते हैं भी देखते हैं इसमें लाइट आ गई है exclusion हो गया है है और इसमें हमने इνपुट कर दिया यह नहीं पहले है हर कि माच्ट्र यहॉग लाइज डाल बादो कोई जाए लाइज और आएसक्याइई ठीक करेंगे हम इसकी audio कहां से गायव है वो आपको बताएंगे क्योंकि यह बिख्री हुई machine थी यह हमने इसका board पूरा देखा तो इसका पूरा board खराब हो रहा था यह condenser, capacitor और यह दोनो 3500 driver most speed है यह भी खराब थे इसके यह छोटे वाला audio transistor है और इसकी यह base vising की resistance है यह भी सब जली हुई थी हमने इनको replace करके नई लगाई हुई है यह आप कोद दिख रहा होगा यह पूरा board खराब था यह हमने ठीक किया यह condenser होगेरा यह सब खराब थे इसमें बहुत दुनों से रखी हुई machine थी यह किसी पास यह आपके 56 ohms की यह 33 ohms की resistance और यह 47 ohms की resistance है यह दोनों IN 4007 और इसाथ ही में यह इसका capacitor भी थोड़ा weak हो गया था तो audio में दिक्कत आ रही थी supply पूरी filtration नहीं कर रहा था उसके साथ यहां से पूरा यह complete करके और यह resistance सारी पहले ही बता चुके हैं यह नई लगाई दी है और इधर भी आप चेक कर सकते हैं इधर भी यह नई लगी हुई है यह state की हमने original लगाई इसके पहले लगी हुई थी local हमने यह original लगाई हुई है अब इम इसमें audio देके देखेंगे इसको on करेंगे करने के बाद में आपको इसको audio चेक कराएंगे यह master में audio आ रही है signal आ रहे है यह aux one aux two इंडिके टर्शन लाइब चालू है थैंक्स पूर वाचिंग आप अगर ने चैनल पे नए होगा तो subscribe करें लाइक करें और ज़्याद़ ज़्याद़ शेयर करें आउजा ऐसे से डाइस वाट फुल रिपेर थैंक्स पूर वाचिंग